दोस्तों आज की इस वीडियो के लिए लेकर आया हूं आईपीएल की दुनिया के बड़े अपडेट्स। मुंबई को मिला नया स्पॉन्सर, आईपीएल बना एंटी चाइना, आईपीएल की Mega Auction की तैयारी पूरी, लेजेंड्स क्रिकेट लीग में भारत का धमाल, T20 world cup का शेड्यूल जारी और भी ढेर सारे अपडेट्स आईपीएल से जुड़े हुए आपको बताने वाले हैं। IPL 2022 का Mega Auction बहुत जल्द आने वाला है और आपको कुछ करना नहीं है, बस आराम से पूरा वीडियो अंत तक देखना है। दोस्तों आपके लिए वीडियोज रोज लाते हैं और ये हमारे आईपीएल अपडेट सीरीज का 380वां वीडियो है। और यदि आप हमारे इस चैनल का ऐसा नहीं है तो बिना देर के चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को जरूर दबाएं ताकि हमारी वीडियोस की नोटिफिकेशन आपको मिले सबसे पहले। चलिए देखते हैं अपना सबसे पहला अपडेट। दोस्तों हमारी सबसे पहली अपडेट निकल कर आ रही है 5 बार आईपीएल चैंपियन मुंबई इंडियंस की तरफ से। मुंबई इंडियंस की टीम आपको IPL 2022 में नए टाइटल स्पॉन्सर के साथ दिखने वाले हैं। कल ही मुंबई इंडियंस की टीम ने स्लाइस कंपनी के साथ डील फाइनल किया है और स्लाइस एक क्रेडिट कार्ड चैलेंजर कंपनी है और इस कंपनी का लोगो आप मुंबई इंडियंस की जर्सी के सबसे आगे देख पाएंगे IPL 2022 में। यह डील 3 साल के लिए रहने वाला है, जिसमें कि अभी तक की जानकारी के मुताबिक 90 करोड़ रुपए दिए हैं स्लाइस कंपनी ने मुंबई इंडियंस को। इसके पहले साल 2021 में मुंबई इंडियंस के टाइटल स्पॉन्सर हुआ करते थे सैमसंग, जिनका डील पिछले साल खत्म हो गया है। और इस डील के बाद मुंबई इंडियंस की जर्सी कुछ इस तरह से आपको देखने को मिलेगा IPL 2022 में। और यदि आपको ज्यादा जानना है कि स्लाइस कंपनी है क्या है, क्या करते हैं, तो इसके लिए आप डिस्क्रिप्शन में दिए गए टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन करें, वहां पर आप आर्टिकल पढ़ सकते हैं इसके बारे में। चलिए देखते हैं अपना दूसरा अपडेट। दोस्तों आपको बताना चाहेंगे IPL 2022 का Mega Auction आपको फरवरी 12 और 13 को देखने को मिलने वाला है और उसी दौरान भारत और वेस्ट इंडीज के बीच वनडे सीरीज चलने वाला है। और खबरें ऐसी आ रही है कि बीसीसीआई इस वनडे सीरीज का शेड्यूल को बदलने वाले हैं, क्योंकि यह वनडे सीरीज उसी दौरान होगा जिस समय Mega Auction होने वाला है। तो ऐसे में यह one day series mega auction के साथ क्लैश ना करे, इसलिए इसका शेड्यूल बदल दिया जाएगा, क्योंकि बीसीसीआई नहीं चाहते हैं कि जिस समय Mega Auction हो उस समय भारतीय टीम या तो फिर बीसीसीआई कहीं और बिजी हो, इससे आईपीएल के Mega Auction की तैयारी पर असर पड़ेगा। तो जो नया शेड्यूल आएगा आपको हम बताएंगे, तो आप हमारे साथ बने रहें। चलिए देखते हैं अपना तीसरा अपडेट। दोस्तों जिस तरह से लखनऊ की टीम ने अपने नाम के लिए लोगों को सजेशन देने के लिए कहा था और एक वेबसाइट बनाया था जिसके जरिए लोग अपना नाम का सजेशन उनको दे सकते थे और कई लोगों ने दिए भी। हालांकि अभी तक लखनऊ की टीम का नाम घोषित नहीं किया गया है और अहमदाबाद की टीम बिल्कुल ही अलग अप्रोच लेने वाले हैं अपनी टीम का नाम रखने के लिए, जहां पर खबर ऐसी आ रही है कि अहमदाबाद की टीम ने एक एजेंसी को अपॉइंट किया है जो उन्हें नाम सजेस्ट करेंगे और जिनका नाम पसंद आएगा तो उसे आधिकारिक कर दिया जाएगा। वैसे आप हमें नीचे कमेंट करके बताएं कि आपके मुताबिक क्या होना चाहिए अहमदाबाद की टीम का नाम। वैसे दोस्तों आगे बढ़ने से पहले भारत के सबसे बड़े गेमिंग प्लेटफॉर्म के बारे में आपको बताना चाहूंगा, जिनका नाम है रेडी अन्ना। यह साल 2010 से बने हुए हैं। यहां पर आप 160 प्लस गेम्स खेल सकते हैं। इनके पास 15 प्लस वेबसाइट्स हैं, 100 से भी ज्यादा ब्रांचेस हैं इनके अंदर। आपको यहाँ पर 24/7 विड्रॉल मिल जाता है। आप इनको कॉन्टैक्ट कर सकते हैं व्हाट्सएप पर और सभी डिटेल्स ले सकते हैं। इसके साथ ही नीचे टेलीग्राम चैनल का लिंक है जहां पर आपको काफी सारा डिटेल इनके बारे में मिल जाएगा। इसके साथ ही पेमेंट प्रूफ भी आपको वहां पर मिल जाएगा। तो अभी स्क्रीन पर दिए गए नंबर से या तो टेलीग्राम चैनल से रेडी अन्ना को ज्वाइन कर लें। चलिए देखते हैं अपना चौथा अपडेट। दोस्तों ये अपडेट निकल कर आ रहा है कृणाल पांड्या की तरफ से। आपको बताना चाहेंगे कृणाल पांड्या ने अपने इंस्टाग्राम हैंडल पर कल एक वीडियो पोस्ट किया जहां पर वह आईपीएल की तैयारियों में लगे हुए हैं और लिखा है कि to inspire to be tired, और इसकी वीडियो आपको हमारे टेलीग्राम चैनल पर मिल जाएगी। और इस तरह का वीडियोस डालकर वह इशारा कर रहे हैं कि वह तैयार हैं ताकि Mega Auction में टीम उन पर ध्यान दे सके वैसे रिपोर्ट्स ऐसी आ रही हैं कि कृणाल पांड्या अहमदाबाद की टीम में जाने वाले हैं, जिसमें कि हार्दिक पांड्या कप्तान रहेंगे। और वैसे भी पहले ही अहमदाबाद की टीम ने कृणाल पांड्या से कॉन्टैक्ट भी कर लिया है, तो बहुत ज्यादा चांस है कि कृणाल पांड्या आपको अहमदाबाद की टीम से ही खेलते हुए दिखेंगे। अब साफ सी बात है कि हार्दिक पांड्या Mega Auction से पहले इन्हें खरीदने के बारे में अहमदाबाद की टीम को बोलेंगे जरूर, आखिर उनके भाई जो ठहरे। चलिए देखते हैं अपना पांचवा अपडेट। दोस्तों कल लेजेंड्स क्रिकेट लीग का पहला सीजन चालू हो गया और पहला मुकाबला खेला गया था इंडियन महाराज और एशियन लेजेंड्स के बीच। और इस बेहद ही रोमांचक मुकाबले में इंडियन महाराज ने एशियन लेजेंड्स को 6 विकेट से हराया। और इस मुकाबले में इंडियन महाराज की तरफ से पठान ब्रदर्स का जलवा रहा, जहां पर यूसुफ पठान ने बेहद ही खतरनाक बल्लेबाजी की और 40 बॉल पर 80 रन बनाए। और यह मुकाबला बहुत ही ज्यादा मजेदार था, क्योंकि जो पुराने खिलाड़ी थे जैसे कि शोएब अख्तर, मिसबाह उल हक, तिलक रत्न दिलशान, यूसुफ पठान, मोहम्मद कैफ, नमन ओझा, बद्रीनाथ और भी ढेर सारे पुराने खिलाड़ी हमें एक्शन में मैदान में दिखे। इन मुकाबलों को जरूर देखें या सोनी स्पोर्ट्स नेटवर्क पर दे रहे हैं। और आज का मुकाबला खेला जाएगा वर्ल्ड जायंट्स और एशिया लायंस के बीच। और कल के जैसा आज भी आपको हम अपने टेलीग्राम चैनल पर इन मुकाबलों को कवर करते हुए दिखेंगे। चलिए देखते हैं अपना छठा अपडेट। दोस्तों यह अपडेट निकल कर आ रहा है आज होने वाले भारत और साउथ अफ्रीका के बीच दूसरे वनडे मुकाबले को लेकर। आज दोपहर 2 बजे से आपको भारत और साउथ अफ्रीका के बीच दूसरा वनडे मुकाबला देखने को मिलेगा। और पिछले मुकाबले में भारतीय टीम को हार का सामना करना पड़ा था और आज का मुकाबला भारतीय टीम को किसी भी तरह से जीतना ही होगा, नहीं तो फिर भारतीय टीम वनडे सीरीज हार जाएंगे। पहले भी भारतीय टीम टेस्ट मुकाबले हार चुके हैं और ऐसे में भारतीय टीम कम से कम वनडे सीरीज जीतकर घर आना चाहेंगे। और आज के मुकाबले में आपको प्लेइंग 11 में कोई बड़ा बदलाव देखने को नहीं मिलेगा। वैसे आप हमें नीचे कमेंट करके बताएं कि आज का मुकाबला कौन जीतेंगे, भारतीय टीम या तो फिर साउथ अफ्रीका। चलिए देखते हैं अपना सातवां अपडेट। दोस्तों ये अपडेट निकल कर आ रहा है आईपीएल में चाइनीज इन्वेस्टर्स को लेकर। आपको बता दें इस बार जितने भी कंपनीज आईपीएल में एसोसिएट हो रहे हैं उनमें से कोई भी चाइनीज कंपनी नहीं है फिलहाल। और ज्यादातर चांस है कि आईपीएल और बीसीसीआई उन कंपनियों को ज्यादा फेवर कर रहे हैं जो चाइनीज नहीं है या तो फिर उसमें चाइना का इन्वेस्टमेंट ना हो डायरेक्टली। इस बार से आईपीएल आपको एंटी चाइना सेंटिमेंट के साथ होते हुए दिखने वाला है। इसके पहले भी वीवो जो टाइटल स्पॉन्सर हुआ करते थे उन्हें हटाकर भारतीय कंपनी टाटा को रख दिया गया। तो एक तरह से आईपीएल भारतीय ब्रांड है और उनकी कोशिश रहेगी कि ज्यादातर उन चीजों को प्रमोट किया जाए जो भारत के हैं या तो फिर भारत में ही बनते हैं और जिनसे चाइना का कोई लेना देना नहीं है। यदि यह पहल आईपीएल जैसी बड़ी ब्रांड कर रहे हैं तो आने वाले समय में आपको और भी जगह यह फॉलो होते हुए दिखेगा। चलिए देखते हैं अपना आठवां अपडेट। दोस्तों यह अपडेट निकल कर आ रहा है T20 world cup के शेड्यूल को लेकर। आज सुबह में 5 बजे ही T20 world cup का पूरा शेड्यूल जारी कर दिया गया है, जो कि आप यहां पर देख सकते हैं। 22 अक्टूबर को T20 world cup शुरू होने वाला है ऑस्ट्रेलिया में, जिसकी शुरुआत होगी ऑस्ट्रेलिया और न्यूजीलैंड के बीच ब्लॉकबस्टर मुकाबले से। 16 टीम पार्टिसिपेट करेंगे। ग्रुप 1 में ऑस्ट्रेलिया, अफगानिस्तान, इंग्लैंड और न्यूजीलैंड रहेंगे। ग्रुप 2 में भारत, साउथ अफ्रीका, पाकिस्तान और बांग्लादेश हैं। 16 अक्टूबर से 21 अक्टूबर तक क्वालिफायर मैच होगा। लगभग पिछले साल जैसा ही मिलता जुलता शेड्यूल है। और फिर से आपको भारत और पाकिस्तान के बीच का मुकाबला देखने को मिलेगा 22 अक्टूबर को। और इस शेड्यूल का पीडीएफ हमने सुबह में ही अपने टेलीग्राम चैनल पर डाल दिया था, जैसे ही यह लॉन्च हुआ था, तो वहां पर जाकर आप डाउनलोड कर सकते हैं। इसके साथ ही भारत के मुकाबले कब कब होंगे उसके भी शेड्यूल जाकर डाउनलोड कर सकते हैं। तो दोस्तों ये आते हैं आज के आईपीएल के बड़े अपडेट्स। ऐसे वीडियोस आपके लिए हम हर दिन लाते हैं, तो हमारे साथ बने रहे। मिलते हैं अपनी अगली वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।